I got a funny feeling.
Hello दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel FiLmY तो कैसे हैं आप सब?
ReAcTiON में।
उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे। एक बार फिर से हम एक सुपर्ब सी video का reaction लेके आ गए। आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स भर भर के सजेशन आ रहे हैं कि khan sir की और video पे reaction करो, khan sir की और video पे reaction करो। तो इसलिए हम एक बड़ी रोमांचक सी video लेके आ गए हैं। video है कि आखिर चीन को पाकिस्तान से क्यों भागना पड़ा। वो क्योंकि वो भगोड़े हैं तो हम सबको पता है, दोगले हैं हम सबको पता है, दोनों दोनों पार्टियां, लेकिन वो क्यों भागे ये हमें क्या बोलते हैं उसको संक्षिप्त में khan sir समझाएंगे, एक्सप्लेन करेंगे खुल के जरा, क्योंकि इनका जो अंदाज है वो बहुत बेमिसाल है।
जाना चाहते संक्षिप्त।
बड़ा मजा आता है, जिस चीज़ के बारे में पता है ना वो चीज़ भी है बड़े अलग तरीके से और मतलब बहुत आकर्षक बना के समझा देते हैं।
हाँ।
तो चलिए देखते हैं video, एंजॉय करते हैं। इसके बाद इसके बारे में बिल्कुल, और चैनल को कर लो सब्सक्राइब, इंस्टाग्राम पे कर लो मैं फॉलो।
बात करेंगे
चलिए एंजॉय करते हैं video को।
तो जहां तहां बैट भागने लगता है, मार सोचा के करो लाग जाए यहाँ पे, मैच ना होते ना खेले ना खेले देम, खेलवे बिगाड़ देम। आप बिलीव नहीं कीजिएगा, कराची एयरपोर्ट पर पिछले 40 दिन से चाइनीजों के भागने के लिए लाइन लगी हुई है कराची एयरपोर्ट पे। चाइना जो है वो डरा हुआ है भारत से, क्योंकि अब भारत वो वाला भारत नहीं रह गया, उन्नीस सौ बासठ नहीं रह गया चाइना को। और ससुरा का हमरा पे बहुत नजर होगा पहले से, ये दू गो सब हमरा को देखना नहीं चाहता है सभी सब, ये दोनों ये कुल के कुछ कहता नहीं, ये सब, ये सब तो तनिको नहीं देखना चाहते हैं सर।
हम्म
हम्म।
इन सब का बस चले ना तो कुछ कर देगा सब ससुरा तुम्हें। तो चाइना को डर था भारत से कि ये भारत हमको कहीं घेर के मत मारे, और चाइना का सारा व्यापार इसी समुंदर से होता था, इस समुंदर से होता था।
ठीक है।
अब चाइना को डर था कि ये भारत जिस दिन इसको लेने आएगा सीओके को कब्जा करने वाले को, चाइना से हमला होगा, यहां से भारत सबसे पहले इनके व्यापार को बंद कर देगा। व्यापार को क्या कर देगा? बंद। और कुछ करना नहीं थोड़ी, पानी वाली जहाज को पकड़ लेना है, और वहां जितना कैप्टन वैप्टन है सब चाइनीज टाइप का, उन सबको बांध बांध के ऐसे और फोटो खिंचवाना है इसे, यहाँ पे फोटो खिंचाएगा, वैसे ही प्रेशर पड़ेगा और इसका पूरा व्यापार टूट जाएगा। तब उसने कहा कि यहां से यहां एक सड़क बना देते हैं, तो पाकिस्तान में उसने एक सड़क बना दिया, China Pakistan economic corridor, CPEC, मतलब चाइना और पाकिस्तान को जोड़ने वाली सड़क।
अच्छा।
कौन सड़क? ये भारत के कश्मीर को होते हुए गया। और ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है कि हम लोग इसे रोक नहीं पाए, हम लोग इसे रोक नहीं
नहीं पाई।
नहीं भाई।
पाए। रोकना चाहिए था, कुछ नहीं तो अंधाधुन तोप चलाना चाहिए यहां पर, अंधाधुन किसी को लग जाए। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? जैसे मैच उच होता है तो आदमी को खेल बिगाड़ना रहता है तो जहां तहां बैट भागने लगता है, मार सोचा के करो लाग जाए यहाँ पे, मैच ना होते ना खेले ना खेले देम, खेलवे बिगाड़ देम।
<laughs>
समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? ये सड़क का नाम क्या है?
E P E C.
इससे चाइना का ये वाला सरदर्द खत्म हो गया।
E P नहीं सी पी ई सी
क्या हो गया? खत्म। लेकिन भारत सरकार ने कहा कोई बात नहीं बाबू, कोई बात नहीं, बलूचिस्तान वाले तो हैं ही हैं, बलूचिस्तान वाले हैं ही हैं।
है है।
वहां पर भारत के लोग या फिर जो भी खुफिया एजेंसी है वहां के लोगों को यह समझाने में कामयाब हो गई कि चाइना वाले पाकिस्तान का साथ देते हैं, बलूचिस्तान का नहीं। बलूचिस्तान वाले कहें ऐसा बात है, चाइना वाला कैसा दिखता है? कहा कि जितना छोटा आंख है सब चाइना वाला है। आप बिलीव नहीं कीजिएगा, कराची एयरपोर्ट पर पिछले 40 दिन से चाइनीजों के भागने के लिए लाइन लगी हुई है कराची एयरपोर्ट पे।
सुधीर भी चाइना का फिर तो।
बहुत कमा लेंगे, भाग जाए यहाँ पे। हाँ, आंख छोट करके देख के मार दे रहा है सब। चश्मा पहन के कब तक रहिएगा, उतार के देख रहा है, छोटा आंख है, चाइनीजों का मार दो। बलूचिस्तान वाला दौड़ा दौड़ा मार रहा है किसको? चाइनीज। आप बिलीव नहीं कीजिएगा, आप नेट पे सर्च कीजिएगा, चाइना वाला भाग रहा है सब वहां से। अब देखो कितना बढ़िया, पैसों खर्चा करा दिए कोनो कामों का ना। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? और चाइना ने ये सड़क बनाने के लिए ना कर्जा दिया था किसको? पाकिस्तान।
पाकिस्तान को।
कर्जो अभी कर्जा भी नहीं चुका पाया, और इसके लेबर जो है सब वो सब क्या हो रहे हैं सब भाग रहे हैं। लेबर क्या हो रहे हैं सब भाग।
भाग रहे हैं।
तो पाकिस्तान ने ना इन लेबरों के लिए सिक्योरिटी में अपनी पुलिस लगाया था। क्या लगाया था?
पुलिस।
पुलिस।
सिक्योरिटी।
तो यहां जो बलूचिस्तान वाले थे ना, पुलिस में भर्ती हो गए सब, अब वही गार्ड बन गया सब।
<laughs>
चल सोचा नहीं तो लेके चलते हैं आप। खूब अच्छा से कहा, चलिए हम आपको बगीचा घुमा के लाते हैं। बगीचा गया, बगीचे में मार दिया यहाँ पे। अभी चाइनीज सब भाग रहा है सब, और वो ब्लेम किसको कर रहा है? भारत को। किसे ब्लेम कर रहा है?
भारत को।
तो भारत के नक्सलाइटों के पास जो हथियार है वो मेड इन चाइना है। तो अगर चाइना से, चाइना के वजह से अगर भारत के सुरक्षा में लगे सैनिकों की जान जा सकती है, तो ये एकदम समझिए कि आप चाइनीजों के भी भारत की वजह से जान जाएगी।
जाएगी।
अगर आपको शांति से रहना है तो हमें जीने दीजिए, और अगर नहीं जीने दीजिएगा, no one can live if India die.
हम्म हम्म।
किसी को नहीं जीने दिया जाएगा अगर भारत मरेगा तो।
क्या बात है।
सही बात।
वो गया जमाना कि who lives if India die, no, हम अगर अशांत हुए सबको अशांत कर दिया जाएगा। समझ में आएगा कि नहीं आ गया?
आ गया सर, आ गया।
और भारत माँ है, और देखिएगा घर में किसी की मम्मी जब घुस जाती है तो पूरा परिवार डिस्टर्ब हो जाता है।
<laughs>
घुसिया के खाने में नहीं खाएंगी। आप लोग के घर मम्मी घुसियाती है कि नहीं? और खाना, खाना छोड़ती है कि नहीं आप लोग? उन लोग का फेवरेट स्टाइल है। अब ये, ये लगता है जैसे कोई पढ़ाया है, जैसे ए प्लस बी का होल स्क्वायर सब जगह सेम होता है, वैसे ही सबकी मम्मी सेम घुसियाती है। घुसिया के खाने में नहीं खाएंगे। हम्म, तुम लोग बोर हो गए, आप थोड़े बात सुनेगा। <laughs> आगे बढ़े तो बताइए, चाइना पाकिस्तान को जोड़ने वाली सड़क सीपी इस बहुत शौक से चाइना ने यहां बंदरगाह बनवाया, ग्वादर बंदरगाह।
जी।
कौन बंदरगाह?
ग्वादर बंदरगाह।
अब इस ग्वादर बंदरगाह पर बलूचिस्तान वाले खोज रहे हैं किसको, और यहां चाइना ने बकायदा एक चाइना कैपटाउन शहर बसाया था जिसमें केवल चाइनीज रहते थे, दुकानें केवल चाइनीज की थी और वहां चाइना का नोट चलता था।
हो।
सोचिए, बैंक भी चाइना का और पब्लिक भी चाइना का। ये बात पता चल गया बलूचिस्तान वालों को, कहा कि होलसेल में मिल गई लोग, होलसेल में निशाना नहीं लगाना है।
होलसेल में बंदे मिल गए। अंधाधुन।
मान यही हुआ, अजमल कसाब को पालोगे, अगर आप बबूल बोओगे तो लड्डू नहीं फलने वाला उस पर।
बिल काटे ही चुभेंगे।
मरेंगे लोग यहाँ की नहीं मरेंगे? बहुत शौक से बनाए थे यहाँ पे कौन बंदरगाह, ग्वादर। और ये सड़क का नाम सीपी। आज चाइना वहां से भाग रहा है और यहां पर भारत ने बना लिया ईरान के सहयोग से चाबहार बंदरगाह। कौन सा बंदरगाह?
चाबहार।
अब युद्ध के स्थिति में इधर से तो हमला करबे करेंगे लोग, इधरों से हमला कर देंगे और ये कश्मीर से सड़क या काट देगा आदमी, जो ससुरा घेर के मारा जाएगा इसको यहाँ से, एकदम घेर के यहाँ से। समझ में आया कि नहीं आ गया यहाँ पर?
आ गया सर, आ गया, आ गया जी, आ गया बिल्कुल।
सीपीसी समझ में आ रहा है? ग्वादर बंदरगाह कहाँ है? बलूचिस्तान। ये एरिया क्या है? बलूचिस्तान। आप लोग उसको पाकिस्तान नहीं बोलिएगा, क्या बोलना है? बलूचिस्तान।
बलूचिस्तान
बलूचिस्तान,
वो स्वतंत्र हो जाएगा। समझ में आ गया कि नहीं? वो क्या हो जाएगा?
स्वतंत्र हो जाएगा।
स्वतंत्र हो जाएगा। और बहुत ज्यादा देर की बात नहीं है, आज से महज दो साल बाद, क्योंकि चाइना की जिस तरह से श्रीलंका की अर्थव्यवस्था टूटी है ना, उसी तरह पाकिस्तान का टूटेगा। और जब अर्थव्यवस्था टूटेगा तो लोग सड़कों पे आएंगे, और कहां आएंगे? तो इस्लामाबाद की सड़कों पर आएंगे। पूरी आर्मी कहां रहेगी?
इस्लामाबाद।
इस्लामाबाद। और इधर स्वतंत्र हो जाएगा बलूचिस्तान।
ओ।
अपने अभी अभी श्रीलंका को स्वतंत्र करना कौन बड़ा बात है? श्रीलंका को अगर कोई बड़ा स्ट्रांग लीडर मिल जाए दो भाग में तोड़ देगा। श्रीलंका भी पता नहीं चल रहा है किसके कंट्रोल में है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा?
सच्चाई है,
अब आगे का क्लास कल समझेंगे लोग।
मतलब ये सच्चाई है। हमने video को तो पहले video की बात कर लेते हैं, सॉरी। video को हमने बहुत एंजॉय किया सच में। khan sir का जो समझाने का तरीका है वो बहुत बेमिसाल है।
बहुत अलग है।
ऐसे टीचर मैंने कभी नहीं देखे सच में, और ऐसे टीचर मिलने बहुत मुश्किल है। तो मेरे प्यारे भाइयों, khan sir के सभी फैंस को, मेरे सभी सब्सक्राइबर्स को एक बात कहना चाहूँगा कि सीखो यार जितना सीख सको। आप लोग बहुत भाग्यशाली हो कि हमें ऐसे ऐसे टीचर्स मिल रहे हैं, ठीक है। तो हमें सीखना चाहिए उनसे जितना हो सके। ये सिखाते हैं और साथ में जोश भी भरते हैं कि हमें कुछ कर गुजरना है हमारे देश के लिए, हमारी भारत माँ के लिए कुछ कर गुजरना है।
हाँ। हाँ बिल्कुल।
ये सिखाते हैं इनकी हर video में, इनकी हर सीख में मतलब ये जरूर होता है कि देश के लिए कुछ कर गुजरना है, सच में।
कुछ करना है और सीखने की कोई उम्र नहीं होती। ये मत सोचो कि हमने कौन सा कोई एग्जाम देना है, हमारी तो उम्र होगी अब हम क्या करेंगे देख के, है ना।
बिल्कुल बिल्कुल
बहुत लोगों की ऐसी भी सोच होगी, ऐसा ना सोचो अरे तो ज्ञान मिल रहा है, एटलीस्ट हमारे अपने देश के बारे में तो पता लगेगा, हमारी हिस्ट्री के बारे में हमें पता लगेगा, जो कि हमें पता होना चाहिए।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
कम से कम आगे हम अपने बच्चों को तो बताएंगे।
हम्म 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 हम्म, वो अलग बात है।
नहीं एग्जाम देना वो अलग बात है, जो एग्जाम दे रहे हैं उनके लिए तो बहुत अच्छा है, जो नहीं दे रहे वो भी सुनो, सीखो, अपना अपना ज्ञान बढ़ाओ।
बिल्कुल। सीखो। बिल्कुल। और मैं एक बात कहना चाहूँगा दोस्तों, ये जो लोग शुरू में फूफा में अलग हो गए थे ना हमसे, कई देश हैं जो हमसे अलग हो गए थे, आपको पता ही है सबको, तो अब सबकी वाट लगी हुई है, खाने के लाले पड़े हुए हैं।
हाँ। हाँ बिल्कुल।
ठीक है, तो ये तो बिल्कुल सच्चाई है कि भाई बाप का घर अगर छोड़ दोगे ना तो धक्के ही खाने हैं। ठीक है, माँ बाप के नीचे रहोगे तो बहुत सही रहोगे। तो ये लोग अगर बाप के पास रह लेते ना <laughs> तो ठीक रह लेते।
khan sir के साथ रह रह के आप भी बड़े मिसाले मारने लगे।
वो दोबारा वही बात होगी, बाप बाप होता है, बेटा बेटा होता है। तो भूखे मर रहे हैं ये सारे जो बगावती बेटे थे, सारे भूखे मर रहे हैं। तो बहुत एंजॉय किया हमने इनकी video को, सच में एकमात्र लक्ष्य है इनकी videos का राष्ट्रवाद। ठीक है, हमें देश के बारे में पहले सोचना है, बाकी सब कुछ बाद में है। और जो इनकी सिखाने का तरीका, इनकी videos देख के हिस्ट्री आपकी बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। जो इनका तरीका है ना कि भाई कौन सी क्या बोलते हैं हाईवे कहाँ से बना कहाँ से नहीं, कौन कौन सी बंदरगाह कहाँ बनी कहाँ नहीं, बलूचिस्तान में कौन सी बनी और कहाँ कौन सी बनी, सब एक ये यहाँ बिठा देंगे।
हाँ सब बता देंगे ये।
इंजेक्शन से डाल दिया इन्होंने <laughs> दिमाग में, सच में। तो हमने इस video को बहुत एंजॉय किया दोस्तों। अगर आप लोगों ने हमारे reactions को एंजॉय किया, हम दोनों की बातों को एंजॉय करते हो, चैनल को कर लो सब्सक्राइब। और इसी के साथ हम इस video को
यहीं पे करते हैं खत्म, मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।
ख्याल रखें। Tata bye Bye.
Tata bye bye.